आमरपाली और पवन सिंग की जोड़ी जब भी साथ आती है धमाल कमाल और रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड कायम करती है जी हाँ इस बार भी ये जोड़ी मैंने उनको सजन चुल लिया फिल्म में एक आइटम सौंग करती नजर आएगी और इस गाने ने भी आते ही रिकॉर्ड काय किया है महज 12 घंटे में एक मिलियन से भी जादा व्यूज क्रॉस किया है और इस गाने की तारिफ हर कोई कर रहा है हर किसी की जुबा पर ये गाना चड़ा हुआ है पवन सिंग और आमरपाली के फैंस इस गाने के तो दिवाने हो चुके हैं और लगातार ये गाने की इस्ट्री इतनी जबरजस्त है कि अन्जना सिंग थोड़ी फिक की पड़ती नजर आ रही है भाई आमरपाली और पवन सिंग की इस जोड़ी के लिए तो हम अक्षरा सिंग का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि अक्षरा सिंग ही वह पहली सक्स्ती जिन्होंन इस दॉणके बताने की जरूरत नहीं है वो गाना कॉन सा था गाना था रात दिया बूटाय के आज भी यह गाना सबसे जाधा भोच्पोरी में सुना गया है और इस गाने में पवन और आमरपाली की केंश्ट्री देखने लायख थी और इस गाने के लिए आमरपाली को किसी ने मनाया था तो वो कोई और नहीं अक्षरा सिंग थी अक्षरा सिंग ने ही पवन सिंग को यह आइडिया दिया था कि फिल्म सत्या में आमरपाली के साथ वो एक आइटम नंबर करें जिसे पबलिक बहुत पसंद करेंगी और यह काफी युनिक भी होगा क् आमरपाली और पवन सिंग कभी एक साथ नजर नहीं आये थे इसलिए कहीं न कहीं कुछ न कुछ क्रेडि इस गाने का अक्षरा सिंग को तो बनता ही है भोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए